ओम अखंडमंडलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः। गुरु जी कहते हैं कि हर गृहस्थ आदमी को तीन चीज़ों पर विशेष ध्यान रखना चाहिए। पहला, ज्ञानार्जनम। ज्ञान कहीं से भी मिले उसको ग्रहण कर लेना चाहिए। ज्ञान, विद्या, डिग्रीज के लिए नहीं बोलते हैं वो कि डिग्रियाँ बढ़ाओ, ये वो भी ज़रूरी हैं कहते हैं, लेकिन ज्ञान, छोटा मोटा ज्ञान भी है तो उसे व्यवहार में लाने की कोशिश करनी चाहिए। दूसरा अर्जन क्या है? धनार्जनम। गृहस्थी लोगों के लिए धनार्जन बहुत ज़रूरी है। धन कैसे आए, कहाँ से आए, उसका स्रोत क्या है, वो उस पर ध्यान रखना चाहिए। बचत, फाइनेंशियल मैनेजमेंट बहुत अच्छा होना चाहिए। एक भी पैसा दुरुपयोग नहीं होना चाहिए। फाइनेंशियल मैनेजमेंट पर हमेशा विशेष ध्यान रखें और जब भी आपको कोई भी इनकम होती है तो उसमें से जो आपका परसेंटेज टेन परसेंट, ट्वेंटी परसेंट जो भी है वो पे टू योरसेल्फ फर्स्ट, अपने आप को देना है, अपनी बचत में, बचत में लगाना है। पे टू योरसेल्फ फर्स्ट। और तीसरा जो बहुत ज़रूरी है दैट इज़ पुण्यार्जनम, पुण्य, पुण्यों का अर्जन, दया करना, पुण्य काम करना, परमात्मा के रास्ते में चलकर पुण्यों की खेती करना, पुण्यों की खेती वो करना बहुत ज़रूरी है। दया धर्म का मूल है, पाप मूल अभिमान, और तुलसी दया न छोड़िए जब लग घट में प्राण। जब तक ये प्राण है तो ये पुण्य अर्जन लगातार होने चाहिए। तो परमात्मा जब आप दया करते हैं तो आपको हमेशा परमात्मा की याद बनी रहती है। दया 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 <laughs> भला लाभ चाहिए तो भला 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 <laughs> लगातार दोनों एक जैसे ही हैं वो। तो इन पर हमेशा हर ग्रस्त को ध्यान रखना चाहिए। ज्ञानार्जनम, धनार्जनम और तीसरा पुण्यार्जनम। तो हमेशा गुरुमुख बने रहें, गुरुओं की तरफ जो लोग ज्ञानी जन हैं, संत जन हैं, उनकी बातों पर हमेशा ध्यान रहना चाहिए। थोड़ा सुन लिया और कान से उड़ा दिया, वो अच्छा नहीं। एक शब्द किसी अच्छे संत की एक एक शब्द मात्र ही जीवन को बदली कर देता है। तो करें आप भी इस पर विचार। माँ, पिता, गुरु, इनकी बातों में कभी क्वेश्चन मार्क न लगाया करो। क्वेश्चन क्यों, क्यों <laughs> ऐसे। तो इनकी बातें हमेशा हमारी भलाई के लिए होती हैं। माँ, पिताजी एंड गुरुजी। ओम गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरुदेवो महेश्वरः, गुरु साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। और भारत माता की जय।